आज हम बनाते हैं राजस्थान में बनने वाली बाफला बाटी। तो सबसे पहले दो कटोरी गेहूँ का आटा लेंगे, एक कटोरी सूजी डाल देंगे, फिर आधी चम्मच इसमें हल्दी, आधी चम्मच मिर्च पाउडर और आधा चम्मच इसमें नमक और सोडा डाल देंगे और इसमें आधे चम्मच अजवाइन डाल देंगे। अजवाइन को क्रश करके डालेंगे जिससे बाटी में बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी अजवाइन की और आधा चम्मच इसमें जीरा डाल देंगे। जीरा डालने के बाद में इसमें घी डालेंगे, एक से चार चम्मच इसमें घी डाल देंगे और घी डालने के बाद में इनको सबको मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद में इसमें आधा कटोरी दही और एक चम्मच भर के इसमें मलाई डाल देंगे और आधा कटोरी इसमें दूध डाल देंगे। दूध और मलाई डालने से ये बाटियाँ सुपर सॉफ्ट बनेगी और बहुत ही खिली खिली और बहुत ही टेस्टी बाटी बनती है। फिर इसमें जितना ज़रूरत हो उतना पानी डाल के आटा लगा लेंगे और आटा लगाने के बाद में इसमें ये बाटी बना लेंगे। बाटी बनाने के बाद में इसमें कढ़ाई में पानी लेंगे और पानी को उबलने के लिए रख देंगे और जब पानी में उबाल आ जाए, जब ये बाटियों को डाल देंगे। और बाटी बनने का एक ही है कि ये बाटियाँ एक तो डबल हो जाएगी और फूल के ऊपर आ जाएगी, तब समझ लो कि ये बाटियाँ बन गई। इससे पाँच से दस मिनट लगते हैं। फिर इनको निकाल लेंगे। निकालने के बाद में इनको एक कपड़े पे सुखा लेंगे। जब पानी सूख जाता है तो ये चिपकती नहीं है, चिपकेगी नहीं। और फिर उसके बाद में इसमें तंदूर या ओवन में किसी में भी डाल के इनको सेक लेंगे। सेकने के लिए इसको धीमी आंच में पंद्रह से बीस मिनट तक सेकने देंगे और फिर फुल गैस करके इनको सेक लेंगे। सेकने के बाद में आप देखोगे कितनी प्यारी रंगत आई है इन बाटियों की, बहुत ही टेस्टी बाटी बनती है। और फिर बाटी जब बन जाए तब इनको घी से नहला देंगे। अब जब बाटी बनाई है वो भी राजस्थान में बनने वाली, तो घी तो चाहिए ही। तो सबसे पहले इनको घी से नहला देंगे और फिर इनको सर्व करने का ये कि इसमें दाल फ्राई और लहसुन की चटनी और मिर्ची के साथ इनको सर्व करेंगे। इस तरह से आप बाटी बनाओगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी और सब आपकी तारीफ़ करेंगे। एक बार ज़रूर बनाना और बना के मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना कि ये बाटी कैसी लगी। Thank you.